सहायक ग्रेड तीन पर भर्ती हेतु कौशल परीक्षा की सूचना आई है। विशेष कनिष्ठ कर्मचारी चयन बोर्ड यानी कि staff selection board, junior staff selection board Bastar की ओर से पिछले दिनों इसका परिणाम जारी किया गया था। आज जो सूचना मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ वो स्किल टेस्ट के बारे में है, यानी कि कौशल परीक्षा के बारे में। दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं जीरो पीरियड। जीरो पीरियड में कार्यालय कमिश्नर बस्तर संभाग जगदलपुर की ओर से जारी एक प्रेस विज्ञप्ति का हवाला लेकर मैं आपके सामने हाजिर हूँ। इस प्रेस विज्ञप्ति में सूचना दी गई है कि कलेक्टर जिला बस्तर, कांकेर, कोंडागांव, नारायणपुर, बीजापुर, सुकमा, दंतेवाड़ा, इन सब के द्वारा एक विज्ञापन जारी किया गया था सहायक ग्रेड तीन के लिए। इसके लिए भर्ती परीक्षा आयोजित की गई थी जो 16 जनवरी को संपन्न हुई। उसका परिणाम आया एक मार्च को, सॉरी एक फरवरी को। परिणाम आने के बाद उसमें लिखित परीक्षा के आधा बाद एक कौशल परीक्षा का आयोजन किया जाना है। कौशल परीक्षा के आयोजन के लिए जो तिथि है वो निर्धारित की गई है, संभावित तिथि है, ये टेंटेटिव डेट है तीन अप्रैल 2022। अब ये कहाँ आयोजित होगी इसकी पूरी सूचना मैं आपको इस वीडियो में दूंगा, वीडियो पे बने रहिए। अभ्यर्थियों को अवगत कराया जा रहा है कि उक्त कौशल परीक्षा हेतु न्यूनतम अंक, कौशल परीक्षा की पात्रता एवं मापदंड का विशेष कनिष्ठ कर्मचारी चयन बोर्ड के वेबसाइट पर अपलोड कर दिया गया है दिनांक सात तीन दो हज़ार बाईस को। अब बोर्ड पर आप इसको अवलोकन कर सकते हैं, ऐसा वो कह रहे हैं। अगर आप बोर्ड पर देख पाते हैं तो अच्छी बात है, वरना ये पूरी की पूरी सूचना आप मेरे टेलीग्राम चैनल पर भी देख पाएंगे। मैं इसे वहां पर अपलोड कर देता हूं आपकी सुविधा के लिए। आगे चलते हैं, इस सूचना में या इस प्रेस विज्ञप्ति में और क्या खास बात है वो देख लेते हैं। आगे बढ़ने पर आपको ये मिलेगा कि सहायक ग्रेड तीन पद हेतु लिखित परीक्षा एवं अनुभव के आधार पर प्राप्त अंकों को मिलाकर कौशल परीक्षा में सम्मिलित होने वालों के लिए न्यूनतम अंक का निर्धारण किया गया है। इसमें बस्तर संभाग, बस्तर जिला में दिया गया है एसटी के लिए अधिकतम अंक छियासी, न्यूनतम अंक बैसठ, ओबीसी के लिए अधिकतम नवासी यानी कि 89 और न्यूनतम जो है वो 70, और ओवरऑल पीएच का 71 और पीएच का 54। आगे चलते हैं, कांकेर जिला में इसका 94, 76, 78, 63, 78, 65 और 94, 80, ये आपका कट ऑफ बताया गया है कांकेर जिला में।
दंतेवाड़ा में 81 48 और 58 27 है। नारायणपुर में अलग अलग वर्ग हैं, unreserved S T S T P H S T ex serviceman S C और ओबीसी। और उसके अकॉर्डिंग ये बताया गया है, आप चाहें तो स्क्रीन पर देख सकते हैं, वीडियो पॉज कर लें। पॉज करने के बाद आप पूरी तरह से इसको देख पाएंगे। सुकमा का भी इसी तरह से चारों कैटेगरी के लिए अलग अलग दिया गया है, पांच कैटेगरी है, अनरिजर्व भी है वहाँ पे, तो अनरिजर्व का और फिर एसटी का, फिर एससी का, सॉरी एसटी का ही पीएच और एसटी का एक्स सर्विसमैन, उसके अलावा ओबीसी, ये कैटेगरीज थी उस पर। बीजापुर, कोंडागांव, सारे जिलों का इसमें बता दिया है। अब अभ्यर्थियों को आगे यह अवगत कराया गया है कि लिखित परीक्षा एवं अनुभव के प्राप्तांकों के आधार पर कौशल परीक्षा हेतु मेरिट सूची तैयार किया गया है। कौशल परीक्षा में सम्मिलित होने वाले उपरोक्तानुसार कॉलम चार में दर्शित अधिकतम एवं नंबर कॉलम पाँच में न्यूनतम निर्धारित है। जिन अभ्यर्थियों के प्राप्त अंक उपरोक्त न्यूनतम अंक से अधिक हैं, उन्हें कौशल परीक्षा हेतु समय एवं तिथि की जानकारी पृथक से दी जाएगी। मतलब जो परीक्षार्थी इस रेंज में आते हैं, इस न्यूनतम और इस अधिकतम के बीच आते हैं, उनको पृथक से इसकी जानकारी दी जाएगी कब इसका कौशल टेस्ट होगा या कौशल परीक्षा होगी। तो ये जानकारियाँ आपके काम की है। अब इसमें आपको मापदंड क्या दिखाया गया है ये आप समझ लीजिए। कौशल परीक्षा में पात्रता का मापदंड क्या होगा। छत्तीसगढ़ शासन सामान्य प्रशासन विभाग मंत्रालय महानदी द्वारा एक पत्र जारी किया गया था, जिसमें सहायक ग्रेड तीन के लिए कौशल परीक्षा में पाँच हज़ार की डिप्रेशन प्रति घंटा की गति निर्धारित है। सहायक ग्रेड तीन के लिए इस पद के लिए विज्ञापन में दर्शित अर्हता के अनुसार कौशल परीक्षा में पाँच हज़ार की डिप्रेशन प्रति घंटा हिंदी में, इसके अलावा पंद्रह मिनट की टाइपिंग परीक्षा आयोजित की जाएगी जिसमें ढाई सौ शब्द होंगे और दो बारह सौ पचास शब्द डिप्रेशन टाइप करने हेतु दिए जाएंगे। कौशल परीक्षा में क्वालिफाई होने पर दो शर्तें पूरी करनी पड़ेंगी। टाइप करने हेतु दिए हुए सभी 250 शब्दों को 15 मिनट में टाइप करना पड़ेगा। टाइप किए करने के लिए दिए गए 250 शब्दों में से न्यूनतम पैंसठ प्रतिशत शब्द पूर्णतः सही टाइप करना आवश्यक होगा, तभी आप क्वालिफाई माने जाएंगे। अच्छा, कंप्यूटर पर आधारित जो होगा उसका क्या मूल्यांकन पद्धति होगा वो समझ लेते हैं। अभ्यर्थी को टाइप किए जाने वाले टेस्ट या कंप्यूटर स्क्रीन पर ऑनलाइन दिखाई देगा, जिसको देखकर उसे उसी स्क्रीन में निर्धारित समय में टाइप करना पड़ेगा। स्क्रीन पर कितना समय शेष है, कितने शब्द शेष है, ये आते रहेगा। यदि अभ्यर्थी कोई शब्द छोड़ देता है या गलत लिखता है तो कंप्यूटर स्क्रीन पर वो शब्द लाल हो जाएंगे और कोई शब्द छूट जाता है आगे के सभी शब्द लाल हो जाएंगे। अभ्यर्थियों को सुविधा होगी कि गलत शब्दों को सुधार सके या फिर बिना सुधारे आगे के शब्दों में टाइपिंग जारी रख सके।
अभ्यर्थी यदि पहले टाइपिंग कार्य पूर्ण कर लेता है तो उसे सबमिट बटन दबाकर लॉक भी कर सकता है, अन्यथा पंद्रह मिनट के बाद उसे अपने आप वो लॉक हो जाएगा, क्योंकि आपका शेड्यूल पंद्रह मिनट का है। पंद्रह मिनट में जितने शब्द टाइप करेगा वह उसका ग्रॉस वर्ड होगा, उस जो सही शब्द होगा वो उसका नेट वर्ड होगा। गति की गणना G S G W oblique fifteen minutes type किए गए शब्द प्रति मिनट, ये उसका आधार है। अगर एक शब्द पाँच टंकण का है तो एक मिनट में टंकणों की संख्या बराबर टाइप किए गए शब्द प्रति मिनट इंटू फाइव, ये आपका फार्मूला बताया उसने। शुद्धता की गणना पैंसठ परसेंट से अधिक होने पर ही क्वालिफाई माना जाएगा। गति एवं शुद्धता दोनों में क्वालिफाई होना पड़ेगा। और अल्प विराम एवं पूर्णाम चिन्हों के शब्दों के अंत में लगेंगे तो उन्हें शब्द का ही भाग माना जाएगा, जैसे कर्मचारी और एक शब्द का कहलाएगा। अभ्यर्थी को ऑनलाइन मॉक टेस्ट की सुविधा एक सप्ताह पूर्व से प्रदान की जाएगी। तो ये बहुत सारी जानकारियाँ थी इस वीडियो में आपके लिए काम की, जिन लोगों ने क्वालिफाई किया हुआ कौशल परीक्षा के लिए, और जिन लोगों ने कौशल परीक्षा के लिए अपनी क्वालिफिकेशन अर्जित कर ली है, मेरी तरफ से उनको शुभकामनाएं। उम्मीद करता हूं कि उनको जल्दी ही जल्दी नौकरी मिल जाए और वो इस प्रतियोगी परीक्षा में अंतिम सफलता सिद्ध कर सके। मिलेंगे नए वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक इंतज़ार करिए और मुझे इजाज़त दीजिए। आप अपना ख्याल रखिए, साथ में उनका ख्याल रखिए जो आपका ख्याल रखते हैं। धन्यवाद।